स्कार न्यूज स्टेट भीहार जार्खन डिक में आप मैं हूँ आपके साथ नैना श्रांडेलिया बुल्टिन के शुर्वात करेंगों से पहले इस वक्त की बड़ी और एम जानकारी आप तक पहुचवा दे जार्खन की राजरिती में फिर बड़ी सरगर्वी पूर्व सीम चमपाई सोरेन पहुच दिली बीजेपी में शामिल हो सकते हैं चमपाई सोरेन सूत्रों के अब बड़ी ख़बर सामने आ रही है चमपाई सोरेन के साथ चार से पाथ वधायक बीजेपी में शामिल हो सकते हैं रामदा सुरेन, चम्रा लिंडा भी हो सकते हैं बीजीपी में शामिल इस वक्त की बड़ी और एहम जानकारी पूर्ब सी एम चमपाई सुरेन दिल्ली पहुच गए हैं जारकन में सियासी हलचल तीज होती वोई नजर आ रही है पूर्ब सी एम चमपाई सुरेन 6 MLSD के साथ दिल्ली रवाना हो गए है और ऐसे में बीजीपी के बड़े नेताओं से मुलाकात भी कर सकते हैं इस कवर्ट पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवधाता सूरज फोन लाइन पर जुड़ गए हैं सुराज जारकर्ण में सियासी हल चलती है जो गई है और पूर्बसी एम चमपाई सुरेन अब दिल्ली भी पहुँच चुके हैं बीजेपी के बड़े नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं क्या कुछ जानकारी क्या कुछ उलट फीट देखनी को मिल सकता है सियासी उठक पड़क के बीच में चमपाई सोरेन कल देख शाम जमशेदपूर पहुचा और जमशेदपूर से वो सिधे कोलकाता के लिए रावाना हुआ इसके अलावे चुनाव प्रभारी सिवरासिंग चौहां सो मुलाकात करेंगे समवता तीन बजे के आसपाद बीजेपी के केंदर कारेले में भाचपाद की सदस्ता ग्रहन कर सकते हैं और अलागे चमपई सोरेन के साथ-साथ जो नराज विधायक है जारकन मुक्ति मूर्चा के चाहे वो चमरा लिंडा की बात कर ले या फिर लौविन हैम्रम की बात कर ले ये विधायक भी चमपई सोरेन के साथ इसके लावे कहाईए जारा कि लगवाद चार से पांच और व कुछ विधायक है यानि जो जेमें की वोड़ बैंक है वो पूरी तरह से खत्म हो सकती है क्योंकि वोड़ बैंक जेमें की सबसे ज्यादा कुल्हान और संधाल में यहीं दो वोड़ बैंक से जारकन मुक्ति मूर्चा चुनाओ जीता करता है और ऐसे सी तीम अगर चुक्त क कि जो स्यासी पारा है वो अब दिल्ली स्थ हो गई है कल आपने देखा कि देर शाम चंपई सोरें ने मेडिया के सवालों का जवाब देती हुए का कैसी कोई बात नहीं है लेकिन रात में ही चंपई सोरें कोलकाता के लिए रवाना हो गया और फिलाल अब दिल्ली पहुंच अब जारखन के जो राजनिती पारा है वो पूरी तरह से साथवे आत्मान पर है मुख्य मंत्री हेमन सोरें फिलाल थोड़ी दिर के बाद उनका पाकूर का दोरा है पाकूर दोरा शायद उनका चल भी सकता है कि कि जो स्थितिया अभी जारखन मुत्पन हुई है ऐसे में सर सूरा जो ऐसे में आपने भी जस तरह से बताया कि लगातार सियासी उठा पटक भी देखने को मिल रहा है और ऐसे में चमपाई सुरें से बीजेपी में शामिल होने कि जब अटकलो के बारे में सवाल किया गया था तो उन्होंने इसाफ़तर पर यह कह दिया था कि आप करा राज चल रहे थे और इसके बाद या बड़ा उलट फीर देखने को मिल रहा है सूरच कुछ दिन पहला मुझसे यानि हमसे चमपाई सोरें के टेलिफोनिक बात हुई थी हमने पूछा थे कि दादा आपके नराजगी का वज़ा क्या है तो उन्होंने साफ कहा कि जो हमे पार्टी से सम्मान मिलना चाहिए था मुख्यमंत्री पद से हटाया जाने के बाद मुझे वह सम्मान नहीं मिल रही थी अगर हेमन सोरें को मुख्यमंत्री बनना था तो उसके कोई जल्दवाजी नहीं होनी चाहिए थी हालांके देखे नराजगी उसमें एक पॉइंट अपनी थी उनकी पूरे शहरों में लग गई थी पंडाल बन गयते स्टेज बन गयते हैं लेकिन एन वक्त उन्हें पार्टने से मना कर दिया गया इसके लावे ऐसे जो महिया सम्मान योजना है यह चंपई सोरें के कारिकाल के दौरान इसे नाम दिया था लेकिन अब इसकी जो इसकी जो माइलेज हैं वो हेमन सोरें ने लिया है तो एक नराजगी यह भी फिस के लावे पार्टी से इनके दूरी रखा गया ऐसे जो कई फैसले थे के मुखे मंतरी का कारिकाल में कहा तो इसी कई बाते थे कई बातों को लेकर उन्होंने नराज़गी भी जताई है और आपने देखा कि कुछ दिन पहले जम्शियत्पूर में सहीद निर्बल महतों के सर्धांजली के दौरान हैमन सोरें के साथ साथ उनकी पत्नी कलपना सोरें थी लेकिन उस वक्त भी चंपई स सब्सक्राइब करते हैं और उस समय से लगतार यह क्यास था कि मुख्यमा चंपई सोरें भाजपा का दामन थाम सकते हैं और आपने देखा कि विस्वांन ता विसुसरमा लगता जार्खंट के दौरें पर हैं और उनसे जब भी मुद्धा मीडिया के लोग सब सवाल करते थ आप आप विसुसरमा चंपई सोरें के लगतार तो यह संकेत था कि चंपई सोरें के कारेकाल काफी अच्छा रहे हैं और यह कारेकाल को लेकर भाजपा पूरी तरह से उनका फिट बैक उनके तरफ से काफी अच्छी थी तो ये क्यास लगाया जा रहा है कि कहीं लगातार के जो बयान आया अब ये सब क्लियर हो गया कि चमपई सोरें दिल्ली पहुंच चुके हैं कभी भी वो भाज़वा का दामन उस विधायकों के साथ ठाथ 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 ठाथ